नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel D garden में। बहुत से किसान भाई अपने खेतों में कंक्रीट के पोल लगा करके उन पर तारबंदी करते हैं कि ताकि उनके खेतों में कोई आवारा पशु ना घुस पाए। लेकिन किसान भाइयों, मुझे परेशान किया हुआ है कुछ बकरियों ने। जी हाँ किसान भाइयों, आपने सही सुना। आपको अगर यकीन नहीं आ रहा है तो आप खुद देख लीजिए। किसान भाइयों, ये जो आप मेरा खेत देख पा रहे हैं, ये एक गाँव है पिछोकरा, उसके बिल्कुल पास में मेरा खेत है और इस गांव में बकरियां काफ़ी लोग पालते हैं, लेकिन ये लोग सुबह सुबह ही बकरियों को खोल देते हैं और पूरा दिन ये बकरियां खेतों में चरती रहती हैं। इसलिए इस खेत में मेरे कोई भी पैदावार नहीं हो पाती है, क्योंकि ये सभी फसल को बर्बाद कर देती है। इसलिए किसान भाइयों, मैं इस अपने खेत की तारबंदी करने की सोच रहा हूँ। इसके लिए मुझे ज़रूरत पड़ेगी कंक्रीट के पोल की, जो कि मैं घर पर ही बनाने वाला हूँ। किसान भाइयों, बहुत ही आसान तरीका है। अगर आपके सामने भी कुछ इस तरह की समस्या आ रही है और आप भी अपने खेत की तारबंदी करना चाहते हैं तो सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि घर पर हम किस तरीके से बहुत ही सस्ते में और बहुत ही आसानी के साथ इन कंक्रीट पोल को बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इन्हें बनाने के लिए किसान भाइयों, सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी हमें चार इंची की चैनर की, जिनके किनारे पर हमें चार सूत के बोर कराने हैं। और जितनी लंबाई का आप कंक्रीट पोल बनाना चाहते हैं उसी के हिसाब से आपको इन चैनरों की लंबाई ले लेनी है। मैं यहाँ पर छः फीट का पोल बनाने वाला हूँ, इसके लिए मैंने साढ़े छः फीट की लंबाई की चैनर ले लिया है। अगर आप सात फीट का बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको साढ़े सात फीट की चैनर लेनी पड़ेगी। और इनको लेने के बाद में किसान भाइयों, अब हमें ज़रूरत पड़ेगी कुछ सरियाओं की, जो कि हमें इन कंक्रीट पोल में लगाने हैं, जिससे काफ़ी मजबूत हमारे कंक्रीट पोल बन सके। इसके लिए किसान भाइयों, मैंने ढाई सूत के सरिया ले लिए हैं, जिससे पोल अच्छा मजबूत बन सके। लेकिन अगर आप इसमें डेढ़ सूत का सरिया भी डालते हैं तो वो भी काफ़ी मजबूत बन जाता है, काफ़ी सस्ता पड़ जाता है। तो आप इसकी जगह डेढ़ सूत का सरिया भी ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, अब हमें इन्हें छः फुट की लंबाई में काटना है, क्योंकि हम अपने पोल छः फीट की लंबाई के बनाने जा रहे हैं। तो इसके लिए हमने एक सरिया छः फुट की लंबाई का काट लिया है, जिससे हमारी माप हो सके। और इसको रखने के बाद में देखिए, हम चार पांच सरिया एक बार ही काट देंगे। अगर आपके पास में किसान भाइयों इस तरह की कोई मशीन नहीं है या ग्राइंडर वगैरह नहीं है, तो आप इसको जो हाथ से चलाने वाली आरी आती है उसके द्वारा भी आप आसानी से इन सरियाओं को काट सकते हैं। कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। तो किसान भाइयों, इसके लिए हमने देखिए छः फीट की लंबाई के सरिया काट लिए हैं। लेकिन अगर आप अधिक लंबाई का या कुछ छोटा पोल बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको उसी हिसाब से सरियाओं की लंबाई काटनी है। तो इनको काटने के बाद में किसान भाइयों, अब हमें ज़रूरत पड़ेगी कुछ इस तरीके के हुक बनाने की, क्योंकि इन्हीं के ऊपर हमारे जो कटीले तार हैं उनको खिंचाई किया जाता है। तो इसके लिए किसान भाइयों देखिए, मैंने एक पुरानी सी लकड़ी ले लिया है, जिसको गांव देहात में कड़ी के नाम से बुलाया जाता है। ये पुरानी कड़ी है, और इसी सरिया के, जो कि ढाई सूत का सरिया है, मैंने ढाई तीन इंच के दो टुकड़े ले लिए हैं, जो कि मैं इस लकड़ी पर गाड़ने वाला हूँ। किसान भाइयों, आपको कुछ इस तरीके से टुकड़े गाड़ने हैं। देखिए, एक टुकड़ा आपको बीच में इस तरीके से काटने के बाद में एक सरिया बीच में रख लेना है, जिसका आप हुक बनाने जा रहे हैं, ताकि वो आसानी से इनमें आ सके। और दूसरा टुकड़ा किसान भाइयों, आपको कुछ इस तरीके से आधा इंची के आगे पीछे फासले पर लगाना है। और किसान भाइयों, छः फीट की लंबाई के सरिया काटने के बाद में जो हमारे टुकड़े बचे हैं उन्हीं से हम ये हुक बनाने वाले हैं। हुक बनाने के लिए हमें एक प्लेन सरिया लेना है और उस पर कुछ इस तरीके के दो टुकड़े वेल्ड करा देने हैं। किसान भाइयों, ज़्यादा मुश्किल काम नहीं, बहुत ही आसान है। इनके बीच में इतनी जगह होनी चाहिए जिसमें जिस सरिया से हम हुक बनाने वाले हैं वो आसानी से आ सके। बस ये आपको बना लेना है। और किसान भाइयों, जो सरिया के टुकड़े हमारे बचे हुए थे उनमें से हमने सात सात इंच के टुकड़े काट लिए हैं, इनसे हम हुक बनाने वाले हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको हुक बनाना है, बहुत ही आसान तरीका है। आप बहुत आसानी के साथ में हुक बना सकते हैं, ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। तो किसान भैया, कुछ इस तरीके से रखने के बाद में आप इस औजार से पकड़ करके इनको कुछ इस तरीके से मोड़ सकते हैं। और बस ये हमारा हुक बन करके तैयार हो चुका है। इस साइड में हम कटीले तार को बांधने वाले हैं और ये साइड हम कंक्रीट के पोल में लगाने वाले हैं। तो चलिए किसान भाई, हमारे हुक बन चुके हैं। अब चलते हैं हम अपनी चैनर की तरफ। इस पर हमें थोड़ा काम करना है। देखिए इन चैनरों पे जैसे मैंने पहले बताया था, दो होल हमें चार सूत के करवा लेने हैं क्योंकि हम इनमें बोल्ट डालने वाले हैं। और किसान भाइयों, इन चैनरों पर हम काला तेल अच्छे से लगा देंगे ताकि सीमेंट वगैरह इसकी पकड़ ना कर पाए। काला तेल जो कि हमारे ट्रैक्टर की सर्विस वगैरह से निकलता है। और जिस जगह पर किसान भाइयों आप ये कंक्रीट के पोल बनाने जा रहे हैं वो जगह एकसार होनी चाहिए, समतल होनी चाहिए। इसके लिए आप थोड़ा सा नदी का रेत डाल करके फट्टी वगैरह लगा ले। अगर आपके पास में कुछ इस तरह की फट्टी नहीं है तो आप लकड़ी के फट्टे से भी ये काम कर सकते हैं। और किसान भाइयों, ये काम करने के बाद में देखिए जो हमने चैनर ली है, अब हम उनका फर्मा बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हमने दो चैनर में जो होल कराए थे उनमें हम चार सूत का बोल्ट डाल करके उसको थोड़ा टाइट कर लेंगे। और किसान भाइयों, अब हमें ज़रूरत पड़ेगी इसमें चार बाई चार के दो लकड़ी के गुटकों की, जो कि हमने चार बाई चार के काट लिए हैं, क्योंकि हमें चार बाई चार का पोल बनाना है। अगर आप चार बाई तीन का पोल बनाना चाहते हैं तो ये लकड़ी के गुटके आप चार बाई तीन के काट सकते हैं, उससे आप चार बाई तीन का पोल बना सकते हैं। तो इन दोनों लकड़ी के गुटकों को किसान भाइयों आप कुछ इस तरीके से जो हमने बोल्ट डाला है उसके अंदर कुछ इस तरीके से फिट कर देंगे और बोल्ट को थोड़ा टाइट कर देंगे, जिससे फर्मा ना तो खुल पाएगा और ना अंदर को जा पाएगा। तो ये हमारा फर्मा बन करके तैयार हो चुका है। अब इस फर्मे को भरने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी सीमेंट और कंक्रीट की। इसके लिए किसान भाइयों हमने चार तसले डस्ट के डाल लिए हैं और इसमें तीन तसले कंक्रीट के यानी कि रोडी के मिला लिए हैं। किसान भाइयों, रोडी की गिनती इसमें नहीं की जाती है, केवल डस्ट और सीमेंट की गिनती की जाती है। और एक तसला हमने इसमें सीमेंट का मिला लिया है।
तो चार तसले डस्ट के और एक तसला हमारा सीमेंट का मिल करके हमारा जो ये मिक्सचर बन जाएगा या मसाला तैयार हो जाएगा, ये चार एक का तैयार हो जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा और मजबूत मसाला माना जाता है। इससे काफ़ी अच्छा मजबूत पोल हमारा बन जाएगा। और आपको इसे दो बार अच्छे से चलाना होता है ताकि सारा मसाला एक जगह अच्छे से मिल जाए। और इसको अच्छे से मिलाने के बाद में हमने बीच में थोड़ा गड्ढा कर लिया है ताकि इसमें पानी वगैरह डाला जाए। तो किसान भाइयों, पानी इसमें बहुत ही कम डाला जाता है क्योंकि जो कंक्रीट या रोडी होती है वो पानी नहीं पीती है, इसलिए इसमें बहुत ही कम पानी डाला जाता है। अगर पानी की मात्रा कम रह जाती है तो हम उसे बाद में भी इसमें मिला सकते हैं, लेकिन अगर पानी की मात्रा ज़्यादा हो जाए तो हमारा सारा मसाला बह जाता है। तो इसलिए हम इसमें पानी बहुत ही कम मात्रा में मिलाते हैं। और पानी डालने के बाद में कुछ देर हम इसे छोड़ देते हैं। जब ये अच्छे से पानी को पी लेता है तो फावड़े की मदद से हम इसको अच्छे से चलाते हैं ताकि ये एक जगह अच्छे से मिल जाए। तो किसान भाइयों, इसमें पानी थोड़ा कम रह गया है, सूखा रह गया है, इसलिए हम थोड़ा पानी इस पर छिड़क करके दोबारा से चलाते हैं ताकि हमारा मसाला जैसा हम चाहते हैं ऐसा ही तैयार हो जाए। और आपको मसाला कुछ इस तरीके का चाहिए होता है जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, ना ही तो ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा सूखा। तो इस तरीके के मसाले से हमारे बहुत ही अच्छे पोल बन जाते हैं। चलिए, हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब हमें इसे फर्मे में डालना है, फर्मे में भरना है ताकि हमारे पोल अच्छे से बन सके। तो किसान भाइयों, आपको यहाँ पर कुछ सावधानियाँ रखनी है। देखिए, आपको केवल थोड़ा-थोड़ा मसाला लेकर के उसको डालना है और नीचे केवल एक इंच की लेयर हमें बनानी है क्योंकि हमें इसमें सरिया भी डालने हैं। और इस मसाले को हमें अच्छे से, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, करंगी से चलाना है ताकि ये मसाला सारा अच्छे से आपस में मिल जाए और हमारा अच्छे से पोल मजबूत बन पाए। अगर आप अच्छे से इसको नहीं चलाएंगे तो हमारे पोल में बीच में खाली जगह रह जाएगी और हमारा पोल ज़्यादा अच्छा और मजबूत नहीं बन पाएगा। तो अच्छे मजबूत पोल बनाने के लिए आप इसको करंगी से अच्छे से चलाते रहें। और किसान भाइयों, इस मसाले की हमारे फर्म में एक इंच की नीचे लेयर तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें सरिया डालने जा रहे हैं। आपको सरिया किनारे पर लगाना है कुछ इस तरीके से, एक इस साइड में एक उस साइड में, और बिल्कुल किनारे पर भी नहीं रखना है। लगभग किनारे से आधा पौना इंची हमें अंदर रखना है ताकि इसके बाद अच्छे से मसाला आ पाए। और किसान भाइयों, दोनों सरिया डालने के बाद में हमें इसके ऊपर फिर से दो इंच की लेयर लगभग बनानी है, कुछ इसी तरीके से मसाले की ठुकाई करते हुए, करंगी से चलाते हुए, ताकि ये मसाला आपस में बिल्कुल एक जैसा हो जाए। और दो इंच की लेयर बनाने के बाद में, क्योंकि किसान भाइयों हमें इसमें दो सरिया और डालने हैं ऊपर की तरफ, जिससे हमारे चार सरिया इसमें डल जाएंगे और काफ़ी मजबूत हमारा पोल बन जाएगा। तो इसमें हमारी दो इंच की लेयर सरिया के ऊपर तैयार हो चुकी है। अब केवल एक इंच की लेयर बची है, क्योंकि किसान भाइयों ये हमारा पोल चार बाई चार का है। तो अब हम इसमें दो सरिया और डालने वाले हैं। दो सरिया हम नीचे डाल चुके हैं और दो सरिया अब हम यहाँ पर डालने वाले हैं। यहाँ पर भी आपको वही सावधानी रखनी है कि सरिया बिल्कुल किनारे पर ना जाए, किनारे से लगभग आधा पौना इंची आप उसको अंदर रखें मसाले में, क्योंकि अगर सरिया हमारा किनारे पर बाहर रह जाता है, दिखाई देता है, तो कई बार आपने देखा भी होगा बारिश के दिनों में बारिश का पानी लगने की वजह से सरिया में जंग लगना शुरू हो जाता है और सरिया फूल जाता है और हमारे पोल को वहाँ से ख़राब करना शुरू कर देता है। इसलिए हम आधा पौना इंची सरिया को अंदर ही रखते हैं मसाले में ताकि इसको बारिश का पानी वगैरह ना लग पाए। और इन सरिया को रखने के बाद में किसान भाइयों, आपको इसके ऊपर ये एक इंच की जो जगह बची है इस पर भी मसाले की लेयर अच्छे से चढ़ा देनी है। जैसे कि मैंने पहले बताया, करंगी से अच्छे से इसको चलाते हुए आपको कुछ इस तरीके से इसको प्लेन कर देना है, समतल कर देना है। तो इस तरीके से हमारा चार बाई चार का पोल बन करके तैयार हो जाता है। और किसान भाइयों, ये देखिए हमारा पोल तैयार हो चुका है। अब इसमें बारी आती है हुक लगाने की, जिस पर हम तार की खिंचाई करने वाले हैं। तो एक हुक आपको लेकर के सबसे ऊपर की तरफ इस तरीके से घुसेड़ देना है और दूसरा हुक इसके नीचे लगभग एक सवा फीट की दूरी पर हमको लगा देना है, कुछ इसी तरीके से। इस तरीके से करते हुए किसान भाइयों, हम इस पोल में छः फीट के पोल में चार हुक डालने वाले हैं। आप चाहे तो इसमें पांच हुक भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने चार के चार हुक इसमें डाल दिए हैं, लेकिन हुक डालते समय इनके पास में देखिए थोड़ी गहरी हो गई है, इसमें हम करंगी से मसाला डाल देंगे और इस जगह को बिल्कुल एकसार और समतल कर देंगे, जिससे हमारे हुक अच्छे से फिट हो जाए और अच्छे से मजबूत हो जाए। तो इसी तरीके से चारों हुक के पास में किसान भाई हम थोड़ा थोड़ा सा मसाला डाल करके इसको बिल्कुल एकसार कर देंगे और इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा पोल बन करके तैयार हो जाता है। इसमें चार हुक लग चुके हैं। और इस पोल में हमने लगभग दो फीट की जगह नीचे खाली छोड़ दिया है, क्योंकि किसान भाइयों इधर से हमें लगभग डेढ़ दो फुट की गहराई तक जमीन में इसको गाड़ना है, इसलिए हमने यहाँ पर कोई भी हुक वगैरह नहीं लगाया है। और किसान भाइयों इसी तरीके से हमने दूसरा फर्मा भी इसका भर करके तैयार कर लिया है। और अब हम बोल्ट को खोल करके पहले फर्मे में से अपना कंक्रीट पोल निकालने वाले हैं, कुछ इस तरीके से। ये देखिए किसान भाइयों, हमारा पहला कंक्रीट पोल बन करके तैयार हो चुका है। हालांकि ये अभी काफ़ी गीला है, लेकिन जब तक हमने दूसरे फर्मे में मसाला डाल करके दूसरा कंक्रीट पोल तैयार किया, लगभग पंद्रह बीस मिनट इसमें लग गए, तब तक पहला कंक्रीट पोल हमारा थोड़ा सख्त हो गया है और हमने इसे फर्मे में से निकाल दिया है और ये हमारा पोल तैयार हो चुका है। और इससे जो हमारा फर्मा निकला है, इसमें जब तक हम नया पोल भरेंगे तब तक हमारा ये दूसरे वाला पोल भी थोड़ा टाइट हो जाएगा। हम इसको खोल करके चौथा पोल भर देंगे। तो इस तरीके से आप लगातार दो फर्मों की मदद से काफ़ी आसान तरीके से इन पोल को आसानी के साथ में बना सकते हैं। और जिस दिन हम इन पोल को तैयार करते हैं उस दिन तो हमें बिल्कुल भी इनको नहीं छेड़ना है, लेकिन अगले दिन से दिन में दो तीन बार इनके ऊपर को अच्छे से पानी का छिड़काव करना है, जिससे हमारा सीमेंट या मसाला अच्छे से सेट हो पाए। और बनाने से लगभग तीन या चार दिन बाद आप इनको उठा करके दूसरी जगह पर रख सकते हैं या इनको अपने काम में ले सकते हैं। तो अब बात आती है किसान भाइयों खर्चे की, कि अगर हम इनको घर पर तैयार करते हैं तो एक पोल पर हमारा कितना खर्चा आ जाता है। तो किसान भाइयों बताना चाहूँगा, एक कट्टा सीमेंट से लगभग 12 पोल चार बाई चार के हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं।
और जिसमें चार एक का हमने मसाला डाला है और चार सरिया हमने इसमें ढाई सूत के डाले हैं। तो कुल मिलाकर के इसका खर्चा दो सौ रुपये प्रति पोल हमारा आ चुका है। लेकिन किसान भाई, अगर आप इसी मटेरियल का पोल मार्केट से लेने जाओगे तो पहली तो बात आपको इस मटेरियल का पोल कहीं पर भी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपको कहीं पर इस मटेरियल का मिल भी जाता है तो आपको चार सौ रुपये से कम का बिल्कुल ये पोल नहीं मिलेगा। तो चलिए किसान भाइयों, मैं आपको लिए चलता हूँ अपने खेत पर, जहाँ पर मैं ये पोल लगा करके इन पर तार खिंचाई करने वाला हूँ। इसके लिए मैंने देखे खेत के चारों तरफ को गड्ढे खोद दिए हैं और इन गड्ढों में इन पोल को गाड़ करके अच्छे से लगा करके मैं इन पर आज तार खिंचाई करने वाला हूँ। इसके लिए मैं कुछ कांटों वाले तार के बंडल भी खरीद लाया हूँ। किसान भाइयों, एक बंडल में लगभग 30-32 किलो तार होता है और किसी बंडल में लगभग 25 से 26 किलो, यानी कि ये अलग-अलग साइज के मिलते हैं, कोई छोटा होता है कोई बड़ा होता है। और किसान भाइयों, इस तार की कीमत की बात करें तो आज मैंने इसको खरीदा है, ये मुझे बासठ रुपये किलो में पड़ा है। हो सकता है आपके वहाँ पर एक या दो रुपया कम ज़्यादा हो, क्योंकि अलग-अलग जगह के अलग-अलग रेट इसके हो सकते हैं। तो किसान भाइयों, मैंने देखिए गड्ढे खोद करके सभी पोल इसमें अच्छे से गाड़ दिए हैं और अब इन पोल पर मैं तार खिंचाई करने वाला हूं। किसान भाइयों, जब भी हम अपने खेत पर तार खिंचाई करते हैं तो हमें काफ़ी कुछ सावधानी रखनी होती है। जब भी हम किसी बंडल पर से तार उतारते हैं तो ये हमारे हाथों को काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए काफ़ी बड़ा डंडा या काफ़ी लंबा पाइप आपको इसके लिए रखना होता है। और सबसे मुश्किल काम होता है किसान भाइयों इस तार को फैला करके पोल पर अच्छे से टाइट करना, क्योंकि इस तार में काफ़ी वजन होता है, इसलिए अच्छे से टाइट नहीं हो पाता है। लेकिन मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूं जिससे आप इस तार को काफ़ी अच्छे से टाइट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक रस्सा ले लेना है और उसको तार पर कुछ इस तरीके से लपेट देना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, क्योंकि एक रस्से में दो तीन डसें होती हैं और उन डसों को चौड़ी कर करके आप इस तार को उनके बीच में अच्छे से लपेट दें। तो इस रस्से से आप इस तार को अच्छे से खींच सकते हैं और मैं भी इस रस्से के द्वारा इस तार को अपने पोल पर काफ़ी टाइट करने वाला हूं। तो किसान भाइयों, ये इस तरीके से मैंने ये रस्सा इस पर लपेट दिया है और इस रस्से को मैं ट्रैक्टर पर बांध करके ट्रैक्टर से इस तार को अच्छे से टाइट करने वाला हूं। तो किसान भाइयों, ये सिरा मैंने ट्रैक्टर पर बांध दिया है और इस तार को मैं अच्छे से टाइट करके आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप ट्रैक्टर के द्वारा इस तार को टाइट करके अच्छे से अपने पोल पर लगा सकते हैं, जिससे ढीला वगैरह ना पड़ पाए। तो किसान भाइयों, ये रस्सा मैंने अपने ट्रैक्टर पर बांध दिया है और इस तार को अब मैं ट्रैक्टर से खींच करके काफ़ी टाइट करने वाला हूं। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ बातों की सावधानियाँ रखनी होती है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, ये देखिए, एक सिरा मैंने ट्रैक्टर पर बांध दिया है और एक सिरा काफ़ी दूर जो कि आखिर में पोल गड़ा हुआ है उस पर मैंने बांध दिया है। लगभग 8-10 पोल की ये लाइन है और अगर हम इसको हाथों से खिंचाई करते हैं तो अच्छे से टाइट नहीं हो पाता है, तो इसलिए मैं इसको आपको ट्रैक्टर से खींच करके दिखाने वाला हूँ। तो ये देखिए किसान भाइयों, आपको धीरे धीरे ट्रैक्टर को चलाना है बहुत ही आहिस्ता से, और इस तार से काफ़ी दूर हो जाना है, क्योंकि कई बार ट्रैक्टर की ज़्यादा खिंचाई करने से ये तार बीच में से टूट सकता है। अगर आप इसके आसपास रहेंगे तो ये आपको काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए जब भी आप कभी इसको ट्रैक्टर से खींचें तो इस तार से आपको काफ़ी दूर हो जाना है, जिससे आपको कोई नुकसान वगैरह नहीं पहुँचा पाए। और ये तार आपको ज़्यादा टाइट नहीं करना है और ना ही ज़्यादा ढीला रखना है, बस एक केवल सीमित सी दाब दे करके आपको ट्रैक्टर को बंद कर देना है, यानी कि उसके ब्रेक वगैरह लगा देने हैं। तो ये देखिए किसान भाइयों, ये तार मेरा टाइट हो चुका है और अब इसे उठा करके मैं हुक पर रखने जा रहा हूँ। जैसे ही आप नीचे से थोड़ा ऊपर उठाते हैं तो ये और भी ज़्यादा टाइट हो जाता है। तो इसलिए जब भी आप इसे हुक पर ऊपर रखें तो आप किसी रस्से की सहायता से इसको ऊपर रखने की कोशिश करें, क्योंकि कई बार टाइट होने की वजह से ये ऊपर रखते समय भी टूट सकता है। तो आप थोड़ा यहाँ पर सावधानी रखें। और किसान भाइयों, ये देखिए हमारा तार काफ़ी अच्छे से टाइट हो चुका है, आप देख सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, अगर इस तार को हम तीन चार लोग मिल करके हाथों की मदद से खिंचाई करते तो ये इतना टाइट नहीं हो पाता, इसलिए आप इसको ट्रैक्टर से द्वारा खींच करके अच्छे से टाइट कर सकते हैं। और ट्रैक्टर को बंद करने के बाद में अब हम इस तार की खिंचाई होने के बाद में जो हमने ऊपर अपने पोल पर ये हुकों में तार रखा है, यहाँ पर हम इस तार को एक बारीक तार की सहायता से हुक से अच्छे से बांध देना है और पोल के चारों तरफ की इस तार को ला देना है। एक बारीक तार आता है किसान भाइयों, जिससे हम अपने मकान में बीम वगैरह बनाई करते हैं, काफ़ी मजबूत तार आता है। ये बारीक तार लेकर के आप इसको अच्छे से पोल के चारों तरफ और हुक पर अच्छे से बांध दें, क्योंकि जैसे ही हम ट्रैक्टर की तरफ से इस रस्से को खोलेंगे तो ये तार हमारा टाइट का टाइट ही रहे, ढीला ना पड़ पाए। तो इसलिए आप हर पोल पर इस तार को अच्छे से बारीक तार की सहायता से बांध दें तो ये तार आपका पूरा टाइट बना रहेगा। तो आप इस तरीके से जितने भी आपके पोल हैं सभी पोल पर बारीक तार की सहायता से इस तार को अच्छे से बांधने के बाद में तभी ट्रैक्टर की ओर से आप अपना रस्सा खोलें, जिससे आपका तार काफ़ी अच्छे से टाइट बना रहे। तो किसान भाइयों, ये थी आज की जानकारी। आपको पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाई को।